Hello everybody, welcome back to Parcham. I am Richa Sharma और आज हमें डिस्कस करने हैं थर्ड ऑफ जुलाई 2024 के Current Affairs. बड़ी इंटरेस्टिंग सी छोटी छोटी सी न्यूज़ है आज, बहुत लंबे एक्सप्लेनेशन वाली कोई भी न्यूज़ देखने को नहीं मिलेगी। अच्छा, before saying anything, six monthly current affairs की सीरीज स्टार्ट हो चुकी है प्लेटफॉर्म के ऊपर। आपको अलग से 2024 आ, की प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगी सिक्स मंथली करंट अफेयर की, राइट। उसमें जाकर के आप देख लीजिएगा। कल मैंने आपको बुक्स एंड ऑथर्स याद करवा दिया निमोनिक से। Okay, monthly current affair series भी चालू हो चुकी है जो संदीप सर ले रहे हैं, वो भी देख लीजिएगा। मंथली मैगजीन आपको सेवेंथ ऑफ जुलाई तक parcham classes डॉट इन जो अपनी वेबसाइट है वहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। चलिए, सो आज का जो सेशन है डेली करंट अफेयर का, जो नए बच्चे हैं हमेशा आकर के क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं, मैम ये Current Affairs कौन से एग्जामिनेशन के लिए है, ये एग्जाम हो जाएगा क्या, वो एग्जाम में हो जाएगा क्या। देखिए, आप कोई भी वन डे एग्जामिनेशन दे रहे हो, ओके, ए टू जेड जिसमें भी Current Affairs आता है ये आपके काम का है, be it teaching, banking, law, your general SSC, railway, etcetera etcetera. आप स्टेट एग्जाम्स दे रहे हो, करंट अफेयर आता है, डेफिनेटली ये काम का है। अपने स्टेट की इन्फॉर्मेशन थोड़ी और डिटेल में पढ़ लीजिएगा, बाकी पूरा का पूरा काम आएगा। UPSC के अंडर में एग्जाम दे रहे हो तो भी ये करंट अफेयर काम में आने वाला है। सो मल्टीपर्पज करंट अफेयर है, करंट अफेयर में कोई बदलाव नहीं होता, डेप्थ में थोड़े चेंजेस हो जाते हैं, but we'll be covering everything. आप बिंदास होकर के पढ़ो यहाँ से अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम दे रहे हो, ठीक है जी। चलिए, कल जो हमने सेशन लिया था, Question of the day पूछा था मैंने आपसे, उसका आंसर डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन देखने में बड़ा है कि कैरेबियन विंडवर्ड आइलैंड्स जो है वहाँ पे एक हरिकेन, जिसे हम इंडिया साइड में साइक्लोन कहते हैं, वही चीज़ जब हम कैरेबियन आइलैंड्स के साइड में पहुँचते हैं तो हरिकेन कहलाती है, बात वही होती है, ट्रॉपिकल तूफान होते हैं ये। तो एक्सट्रीमली डेंजरस कैटेगरी फोर, फोर का ये हरिकेन जो कि कैरेबियन विंडवर्ड आइलैंड पे इंपैक्ट कर सकता है, उसका नाम आपसे पूछा गया था, आंसर होगा हरिकेन बेरिल। देन सेशन के दौरान I had asked you some questions, उसका आंसर देखते हैं। ICC T twenty world cup finale कहाँ खेला गया था? सो, बारबाडोस के केनिंगस्टन ओवल ब्रिजटाउन के अंदर खेला गया और यहीं पे ये तूफान का भी इंपैक्ट देखने को मिलेगा, मतलब बारबाडोस के अंदर भी इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे कब मनाया जाता है? आई हैड आस्क्ड यू, तो 29 जून को, बिल्कुल सही है। और किसके ऑनर में? पीसी महालनोबिस जी, जो कि हमारे स्टैटिस्टिक्स के फादर माने जाते हैं इंडियन कॉन्टेक्स्ट में। एंड देन फाइनली 2000 के अंदर मलिमठ कमेटी को फॉर्म किया गया था। और ये सब क्या था, जो हमारी क्रिमिनल रिफॉर्म्स आए हैं, नई लॉज लाई गई हैं, तीन लॉ डिटेल में मैंने समझाया कल के सेशन में। अगर वो तीन न्यू क्रिमिनल लॉ समझनी है डिटेल के अंदर तो आप जाकर के कल का सेशन देख सकते हो। तो डेफिनेटली 2000 में मलिमठ कमेटी थी जिसने कि एक सजेशन दिया था, what can be done about these criminal justice laws. चलिए, सो आज का जो भी आप सेशन पढ़ने वाले हो उसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा आपको? parcham के टेलीग्राम चैनल और parcham ऐप के फ्री मटेरियल सेक्शन में। parcham ऐप डाउनलोड नहीं की है अभी तक तो कर लीजिएगा, आईओएस पे भी मिल जाएगी, प्ले स्टोर पे भी मिल जाएगी, सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, ठीक है। मंथली मैगजीन अभी आपको मई की दिख रही है ना, क्यों? क्योंकि जून की सेवेंथ ऑफ जुलाई तक आएगी, ओके, सेवेंथ ऑफ जुलाई तक इंग्लिश में आएगी, टेंथ तक हिंदी में आ जाती है। इस बार काफ़ी सारी नई पब्लिकेशन आनी है आपकी, सिक्स मंथली Current Affairs आएगी, आपकी सवाल ई बुक आएगी, आपकी रफ्तार क्वार्टरली ई बुक आएगी, सब कुछ आपको 10 जुलाई से पहले पहले मिल जाएगा। फाइन, चलिए तो शुरुआत करेंगे आज की थर्ड जुलाई के इंपॉर्टेंट डे से। सुपर इंपॉर्टेंट नहीं है आज कोई ऐसा डे, एक बार देखने जैसा है, international plastic bag free day. ठीक है, प्लास्टिक बैग से फ्री होना चाहिए हमारी धरती, ये हम थर्ड जुलाई को ऑब्जर्व करते हैं। क्यों? क्योंकि हम तो एक दिन में एक प्लास्टिक बैग यूज़ करके पटक देते हैं, लेकिन धरती को उसको डिकम्पोज करने में वन थाउजेंड ईयर्स लग जाते हैं, डिकम्पोजेबल नहीं होती है प्लास्टिक, राइट। इसीलिए बायोप्लास्टिक प्लांट 2000 करोड़ की लागत से हमारा एक स्टेट है जो कि बहुत जल्दी लेकर के आएगा। अनाउंसमेंट कल ही हमने पढ़ा है, बताइए वो कौन सा स्टेट है, लिखो। ओके, फिर एक इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज है जो हमको डिस्कस करनी है, that is exercise Maitri. Exercise Maitri कौन से दो देशों के बीच में होती है? इंडिया और थाईलैंड। इंडिया और थाईलैंड। कई बार हम थाली में मैत्री दिखाते हैं ना, आजा आजा मेरे साथ में ही खाना खा ले, हाँ, तो हमारी मैत्री थाली में यानी प्लेट में देखने को मिलती है। प्लेट को हिंदी में थाली कहा जाता है। थाली से आप थाईलैंड याद रख सकते हो, ओके, नहीं तो आप अपने मित्र के साथ थाईलैंड घूमने गए हो ऐसे भी याद रख सकते हो। सो इंडिया और थाईलैंड के बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज शुरू हो चुकी है, first to fifteenth of July तक ये चलेगी। थर्टींथ एडिशन है मैत्री एक्सरसाइज का। और ये कहाँ होगी इस बार? इस बार ये थाईलैंड के अंदर होगी। और जो लास्ट एडिशन था इसका 2019 में हुआ था। वैसे ये एनुअल एक्सरसाइज है, लेकिन अभी तीन चार सालों से नहीं हो रही थी। लास्ट एडिशन 2019 में इंडिया में ही उमरोई मेघालय के अंदर ये कंडक्ट हुआ था। Fine, then like I told you annual है अदरवाइज ये ट्रेनिंग इवेंट। कब से शुरू हुआ है? 2006 से, लेकिन 2019 के बाद अब जाके 2024 में ये थाईलैंड के अंदर हो रहा है। अब देखो, जब भी आप मिलिट्री एक्सरसाइज पढ़ते हो ना, तो कौन से दो देश पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कहाँ हो रही है, कब हो रही है, डेट भी पूछ ले रहा है आजकल एग्जामिनर। एग्जामिनर बड़े क्रूर हो गए हैं, है ना। और फिर उसके अलावा पार्टिसिपेट कौन कर रहा है, तो इंडियन आर्मी के 76 मेंबर्स का कंटिंजेंट गया है, यहाँ से काफिला गया है पूरा पार्टिसिपेट करने के लिए। मेजरली उनमें लद्दाख स्काउट्स हैं और फिर कुछ और जो टुकड़ियाँ होती हैं वो भी पार्टिसिपेट कर रही हैं। और अगर हम द रॉयल थाईलैंड आर्मी की बात करें, वहां से भी 76 पर्सनल पार्टिसिपेट करेंगे, first battalion 14 infantry regiment fourth division के। तो ये अगर आप याद रख सको बहुत अच्छी बात है, पर्टिकुलरली डिफेंस वाले बच्चों, आपको तो सारी डिटेल याद रखनी है, लेकिन बाकी एग्जाम वाले बच्चे अपनी साइड का पार्टिसिपेशन तो याद रखना ही है। फाइन। अच्छा, अब इस एक्सरसाइज का मेन पर्पस क्या है? कुछ एग्जामिनेशन के अंदर जब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आते हैं ना, तो इन चीज़ों के बारे में भी पूछ लिया जाता है कि एक्सरसाइज क्यों कंडक्ट की जा रही है। तो ये जो इस बार का आ, मैत्री एक्सरसाइज हो रही है, ये जंगल और अर्बन एनवायरनमेंट्स जो होते हैं वहाँ पे अगर टेररिस्ट या इंसर्जेंसी हो जाए तो आप कैसे कॉम्बैट करोगे, इससे रिलेटेड ये एक्सरसाइज है। और as per chapter seven of United Nation Charter इसको एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जा रहा है। ठीक है, सो इसलिए मैंने पॉइंट डाल दिया है। Now this is related to static के इंडिया और थाईलैंड के बीच में और कौन सी एक्सरसाइज होती है। MAITREE हमने देखी, इन दोनों देशों की आर्मी करती है। इंडो थाई कॉर्पैट ये नेवीज के बीच में होती है, एंड साइम भारत ये इंडियन और थाईलैंड एयरफोर्स के बीच में कंडक्ट होती है। देन नेक्स्ट न्यूज आती है वेपन सिस्टम स्कूल से रिलेटेड। वेपन सिस्टम का स्कूल यानी वेपन सिस्टम सिखाए जाएंगे स्कूल में, इसको इनॉग्रेट किया गया है हमारे जो एयरफोर्स के चीफ हैं उनके द्वारा। कहाँ पे? बेगमपेट हैदराबाद में। So weapon system school inaugurated by chief of air staff at Begumpet Hyderabad. So Begumpet Hyderabad में एक ऐसा स्कूल स्टार्ट किया गया जो वेपन सिस्टम्स को सिखाएगा, अपने कैडेट्स को चार स्पेशलाइजेशन देगा, जैसे कि surface to sir, surface to air weapons, remote pilot aircraft कैसे हैंडल करें, surface to surface weapon system कैसे चलाए जाते हैं, स्पेस बेस्ड इंटेलिजेंस कैसे वर्क करती है। तो इन सब में ट्रेनिंग देने के लिए वेपन सिस्टम स्कूल इनॉग्रेट किया गया है वी आर चौधरी जी द्वारा। कहाँ? बेगमपेट हैदराबाद में। क्लियर है? चलिए अगली जो खबर है वो भी अभी हम डिफेंस सेक्शन से ले रहे हैं। ये न्यूज़ अभी बहुत सारी जगह सर्कुलेटेड नहीं है, मैंने चेक किया, ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट पे भी अभी नहीं दिख रही है, द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस इनमें भी नहीं दिख रही है, लेकिन still there are many newspapers which are covering it, इसलिए मैंने आपके लिए ले लिया। अगर कोई अपडेट आता है I will be providing you, right. चलिए अ लुक एट SEBEX 2। अब ये SEBEX 2 क्या है? इंडिया का अभी तक का most powerful non nuclear explosive है जो हमने बनाया है। इसमें न्यूक्लियर कैपेबिलिटी नहीं है, लेकिन इतना बड़ा एक्सप्लोजन करेगा जितना अभी तक हम नॉन न्यूक्लियर वेपन से नहीं कर पा रहे थे। सो SEBEX 2 इसका नाम है। India gets one of the most powerful non nuclear bombs. किसने बनाया है जी? मेक इन इंडिया के तहत इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड ने, जो कि सोलर ग्रुप के अंडर में आती है। और इसकी टेस्टिंग, इसका जो इवैल्यूएशन है और इसको सर्टिफाई करना कि हाँ भाई यूज़ करने के लिए सही है, ये हमारी नेवी ने किया है डिफेंस एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम के तहत। अब इसकी लीथैलिटी यानी कितना लीथल है ये 2.01 टाइम्स ग्रेटर देन टीएनटी। जो नॉर्मल टीएनटी एक्सप्लोजन्स होते हैं उनसे करीब करीब 2 गुना पावरफुल ये है और हाई मेल्टिंग एक्सप्लोजिव है, ये बहुत ग्रेटर इंपैक्ट कॉज करता है SEBEX 2। क्लियर है जी? चलिए नेक्स्ट अब हम आते हैं बुक्स पे। कल हमने बुक्स एंड ऑथर्स का 6 मंथली कंपाइलेशन किया है और अब जुलाई में और आपको कुछ किताबें देखने को मिलेंगी। पहली है Manoj Bajpayee जी की the definitive biography authored by Piyush Pandey. अब यहाँ थोड़ा ध्यान दीजिएगा, Manoj Bajpayee जी के ऊपर ये जो बायोग्राफी है यानी उनकी जो कथा है, उनके जीवनी के बारे में जो लिखा गया है, ये किताब ओरिजिनली पीयूष पांडे ने हिंदी में लिखी थी। किसमें लिखी थी? हिंदी में। और उसका टाइटल क्या था? कुछ पाने की जिद। Manoj Bajpayee जी के ऊपर जो किताब लिखी गई है उसका टाइटल था कुछ पाने की जिद और ये लिखी थी पीयूष पांडे ने। Manoj Bajpayee, पीयूष पांडे, ठीक है। अब इस किताब को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है एक जर्नलिस्ट ने, उनका नाम है रोहित वत्स। क्या नाम है? रोहित वत्स। फाइन। और ये जो किताब थी पीयूष पांडे की, अब इसको द डेफिनेटिव बायोग्राफी के नाम से लाया गया है, translated by Rohit Vats. Clear? 2019 में Manoj Bajpayee जी को पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है, काफ़ी अक्लेम्ड एक्टर हैं। तो आपको दो नाम यहाँ पे याद रखने हैं, कुछ पाने की जिद किसकी बायोग्राफी है? सो Manoj Bajpayee की है, किसने लिखी है? पीयूष पांडे ने लिखी है। ट्रांसलेट इसको इंग्लिश में किसने किया है? So it is translated into English by Rohit Vats. Next, RSS के चीफ जो हाल ही में सुर्खियों में रहे थे क्योंकि उन्होंने एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट के जो लीडर हैं उनके खिलाफ अपने कुछ बयान दिए थे, उनकी अप्रोच के खिलाफ rather. So RSS chief Mohan Bhagwat ji ने एक बुक रिलीज की है, रादर दो बुक इन्होंने रिलीज की हैं, 1965 वॉर हीरो अब्दुल हामिद जी के ऊपर बेस्ड ये किताबें हैं। 1965 इंडिया पाकिस्तान का जो वॉर था उसमें टैंक वाली वॉर भी हुई थी और वो one of the most lethal बोले या one of the most deadly, one of the most large tank battles रही हैं जो कि अभी तक हमने लड़ी हैं। और इंडिया और पाकिस्तान के 1965 वॉर के दौरान एक व्यक्ति शहीद हुए थे उसी टैंक बैटल के अंदर और उनका नाम है अब्दुल हामिद। और इन्हीं की लाइफ के ऊपर दो किताबें रिलीज की हैं RSS चीफ मोहन, मोहन भागवत जी ने। तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चीफ हैं, उन्होंने हामिद जी के गांव में जाकर के, जो कि धामूपुर है, धामूपुर उत्तर प्रदेश में, वहां उन्होंने दो किताबें रिलीज की हैं। एक है मेरे पापा परमवीर, क्योंकि हामिद जी को परमवीर चक्र जो कि हाईएस्ट ब्रेवरी रिलेटेड ऑनर होता है पॉस्थ्यूमसली दिया गया था, और दूसरा भारत का मुसलमान, राइट। सो भारत का मुसलमान, मेरे पापा परमवीर, दोनों किस पे बेस्ड हैं? 1965 वॉर हीरो हैं हमारे अब्दुल हामिद जी, उनके ऊपर ये बेस्ड है। चलिए, सो अब्दुल हामिद जी जो कि कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार की पोजीशन पे थे, उन्होंने अपनी लाइफ बैटल ऑफ असल उत्तर यहाँ पे लूज की थी। बैटल ऑफ असल उत्तर जो कि लार्जेस्ट टैंक बैटल्स हैं 1965 इंडिया पार पाक वॉर के दौरान लड़ी गई थी। इनको परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था पॉस्थ्यूमसली। अब यहीं पे आप मुझे ईयर मेंशन करके बता दो, बहुत कॉमन सेंस से आंसर आ जाएगा, पर फिर भी I would want you to mention the year. Year posthumously यानी मरणोपरांत, जब इनका, जब ये शहीद हो गए उसके बाद इनको यह अवार्ड परमवीर चक्र, जो कि भारत का सबसे हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड, यानी जब आपने वीरता प्रदर्शन किया है वॉर सिचुएशन में तो उसको हम गैलेंट्री अवार्ड कहते हैं, वॉर सिचुएशन वाला परमवीर चक्र जब दिया जाता है। अगली न्यूज़ पे अब हम चलते हैं अवार्ड कैटेगरी। सबसे पहले नाम आ रहा है Shah Rukh Khan का, और क्या न्यूज़ है, Shah Rukh Khan जी रिसीव करेंगे career achievement award Locarno film festival में। Locarno Film Festival जो कि स्विट्जरलैंड में होगा और अगस्त के अंदर होगा, वहां Shah Rukh Khan को करियर अचीवमेंट अवार्ड या लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जिसे हम कहते हैं वो दिया जाएगा, और उसका टाइटल है पार्दो आला कारियरा।
Career leopard, Pardo आला करियरा, करियर लेपर्ड यानी पूरे अपने करियर में एकदम चीते जैसे रहे हैं ये। 2024 Locarno Film Festival Switzerland में हिल बी अवॉर्डेड। पहले फिल्म, अ, इंडियन, अ, फिल्म एक्टर हैं जिनको, या पर्सनालिटी हैं जिनको पार्दो आला करियरे अस्कोना Locarno टूरिज्म अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। इनको भी पद्मश्री मिल चुका है 2005 के अंदर। ओके, अब हम चलेंगे बैंकिंग और फाइनेंस सेक्शन की कुछ न्यूज़ लेंगे और सबसे पहली न्यूज़ आ रही है Bank ऑफ इंडिया से। Bank ऑफ इंडिया कहाँ हेडक्वार्टर्ड है? मुंबई, महाराष्ट्र में। Bank ऑफ इंडिया ने एपीवाई एनुअल अवार्ड जीता है फॉर फाइनेंशियल ईयर 23-24। एपीवाई यानी Atal Pension Yojana. Atal Pension Yojana 18 से 60 साल के लोग जो, जो कि लोअर तबके के हैं, जो कि अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के अंदर काम करते हैं, उनकी कोई भी पेंशन फ्यूचर में नहीं आएगी, तो उनको इस स्कीम से जोड़ा जाता है मिनिमम से प्रीमियम के साथ, और फिर बाद में वो पेंशन का लाभ ले सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को Atal Pension Yojana से जोड़ने के लिए एपीवाई अवार्ड दिया गया है for the, uh, financial year 23-24 Bank of India को। ओके, और ये किसने दिया है? पीएफआरडीए ने। PFRDA pension fund regulatory development authority है और कंसेक्यूटिवली सेकेंड ईयर यानी लगातार दूसरे साल ये अवार्ड इनको मिला है। और इसी के साथ साथ एपीवाई अल्टीमेट चैंपियंस कप भी मिला है। ओके, चलिए, सो Bank ऑफ इंडिया ध्यान रखेंगे। यही सारी बातें यहाँ लिखी हुई हैं। Atal Pension Yojana annual award and APY ultimate champions, ये दोनों पीएफआरडीए से Bank ऑफ इंडिया को मिले हैं। कौन से ईयर के लिए? 23-24 के लिए। जो, अ, top 5 branches across India recognise की गई, उनमें 3 ब्रांचेस Bank ऑफ इंडिया की ही थी। इसके लिए Bank ऑफ इंडिया 1906 में एग्जिस्टेंस में आता है, 69 में नेशनलाइज होता है, हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर और करंट सीएमडी इसके रजनीश कर्नाटक जी हैं। अगली खबर देखेंगे, RBI, RBI joins Project Nexus. Project Nexus अच्छे से ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। Project Nexus a multilateral international initiative with 4 ASEAN countries. ASEAN countries में से 4 कंट्रीज आ रही हैं प्लस इंडिया आ रहा है, और ये मिलके फाउंडिंग मेंबर्स बनेंगे इस Project Nexus के, जो कि क्या है, अलग-अलग देशों में इंस्टेंट आपको यूपीआई पेमेंट अगर करना हो, है ना, कुछ खरीदना है, आप गए हो घूमने के लिए किसी ASEAN कंट्री में और आपको इंस्टेंट पेमेंट करना है, फॉर एग्जाम्पल थाईलैंड, अ, यहाँ पे आपको कंट्रीज के नाम दिख रहे हैं, हाँ दिख रहे हैं, चलो कोई बात नहीं, मैं सोच रही थी अभी आपसे पूछूँगी, कोई बात नहीं। सो थाईलैंड, आप थाईलैंड घूमने गए और आपको एकदम इंस्टेंट यूपीआई पेमेंट करना है, तो इस नेक्सस के बाद ये बहुत ईजिली पॉसिबल हो पाएगा, बिकॉज Project Nexus क्या है? Project Nexus है कि instant cross border retail payment हम interlinking domestic fast payment systems को करके और क्रॉस बॉर्डर रिटेल पेमेंट हाथों हाथ कर सकें, यानी ऑनलाइन पेमेंट जैसे हम यूपीआई यूज करते हैं उस तरह के पेमेंट। सो RBI ने ज्वाइन किया है Project Nexus को, जो कि मल्टीलैटरल, मल्टीलैटरल यानी बहुत सारे देश साथ में आएँगे, इंटरनेशनल इनिशिएटिव है, इंटरनेशनली इसको स्टार्ट किया गया, अभी मैं बताऊँगी।
Instant cross border retail payment को फैसिलिटेट करने के लिए। ओके ओके, यही लिखा हुआ है, Bank ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट्स का ये सोच था कि हम इस तरह का एक नेक्सस लेके आए। नेक्सस यानी ग्रुप हो गया। So bank of international settlements ने कॉन्सेप्चुलाइज किया था इसको। इंडिया का जो यूपीआई है वो फास्ट पेमेंट सिस्टम्स जो हैं मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड के, इनके साथ में इंटरलिंक किया जाएगा अभी के लिए टू बिगिन विथ। कौन कौन से चार देश हैं? Malaysia, Philippines, Singapore and Thailand और साथ में इंडिया, ये इस नेक्सस का पार्ट बनेंगे। बाद में इंडोनेशिया भी इनको ज्वाइन करेगा और फर्दर फ्यूचर में और कंट्रीज को भी जोड़ा जा सकता है। क्लियर हो गया जी? बस ठीक है, Project Nexus. नेक्स्ट हम आते हैं and the news is about MSME Sahaj digital loan. MSME Sahaj digital loan, Sahaj यानी बहुत इजी, नेचुरल। तो ये डिजिटल लोन कौन से Bank ने स्टार्ट किए हैं? And the answer is SBI. SBI ने लॉन्च किया MSME Sahaj. 15 मिनट के अंदर ऑनलाइन लोन सोल्यूशन मिल जाएंगे, एप्लीकेशन लगाने से लेकर के पैसा हाथ में पाने तक या अकाउंट में पाने तक 15 मिनट के अंदर आपका काम हो जाएगा। अगर आप एमएसएमई हो, आपको करना क्या है, सिर्फ आपको अपने जीएसटी रजिस्टर्ड सेल इनवॉइस लगाने हैं और 1 लाख रुपए तक का लोन 15 मिनट के अंदर आपको मिल जाएगा, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज अगर आप हो। फाइन। सो ये MSME Sahaj end to end digital invoice financing किसने स्टार्ट किया है? एसबीआई ने लॉन्च किया है। क्लियर हो गया? चलिए अगली खबर भी अभी बैंकिंग फाइनेंस से है। Top 10 most valuable Indian brands सामने आई हैं। So top 10 most valuable Indian brands में टॉप पे कौन है? टाटा है। और टाटा की वैल्यूएशन कितनी आई है? Close to 28.6 billion US dollar, close to 30 billion पहुंचने वाली पहली कंपनी बन रही है अभी। देन सेकेंड नंबर पे इन्फोसिस है, थर्ड पे एचडीएफसी Bank है। ये टॉप 10 आपको दिख जाएंगे, देख सकते हो। सो, यहीं पे ये लिखा हुआ है कि टाटा ग्रुप ने टॉप किया है इंडिया का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड की लिस्ट को और 28.6 बिलियन यूएस डॉलर की वैल्यूएशन इसकी आई है। इन्फोसिस सेकंड पे रहा है, followed by HDFC group. Then ICICI Bank launches Sapphiro या Sapphiro, whichever ways you pronounce it. So Sapphiro Forex card for student studying abroad. Sapphiro forex card कौन से Bank ने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा आईसीआईसीआई Bank. जो स्टूडेंट दूसरे देशों में जाकर के पढ़ रहे होते हैं वो इस कार्ड में टॉपअप करा सकते हैं और 15 करेंसीज के अंदर फिर वो इससे पेमेंट कर सकते हैं। ओके, और उनको कोई भी कोई भी कोई भी कोई भी कहाँ लिखा है हमने फीस, ये रही, नहीं, हाँ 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 एक सेकेंड, यहाँ लिखा है। Okay, cross currency markup charge नहीं देना पड़ेगा। क्रॉस करेंसी मार्कअप चार्ज क्या होता है? इस कार्ड के अंदर जब आपने पैसा डाला तो इंडियन करेंसी में डाला मान लीजिए, और जब आप पे कर रहे हो, आप डॉलर के अंदर पे कर रहे हो, तो जब आप एक करेंसी में टॉपअप कर रहे हो और दूसरे करेंसी में पे कर रहे हो तो आपको क्रॉस करेंसी मार्कअप चार्ज देना पड़ता है। लेकिन इस कार्ड के अंदर ये फीचर है कि आपको ये चार्ज नहीं देना पड़ेगा। ओके, और आप इस कार्ड के अंदर आई मोबाइल से या इंटरनेट बैंकिंग से हाथों हाथ टॉपअप करा सकते हो। तो आपकी जो भी एजुकेशन रिलेटेड एक्सपेंसेस है, आप एडमिशन फ़ी भरना चाहते हो, आप कोर्स रिलेटेड फ़ी भरना चाहते हो या फिर आप डे टू डे खर्चा करना चाहते हो, तो आप सेफिरो प्रीपेड है ये फोरेक्स कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हो। पेरेंट्स एंड बच्चे उनको मिल जाएगा, बच्चों को मिल जाएगा। एंड कौन सा Bank देगा? आईसीआईसीआई Bank देगा। कब? जब ये बच्चे बाहर जाकर के दूसरे देशों में पढ़ रहे हैं। Then हम आते हैं यूनियन Bank ऑफ इंडिया के ऊपर। UBI, Union Bank of India ने लॉन्च किया है यूनियन प्रीमियर ब्रांचेस। क्या चीज? यूनियन प्रीमियर ब्रांचेस। कहाँ पे? RUSU market, SU markets में। क्या होती है RUSU? Rural and semi urban, rural semi urban. So जो भी हाई वैल्यू कस्टमर्स हैं रूरल एरिया में, सेमी अर्बन एरियाज में, जहाँ टाउन्स वगैरह होते हैं, कस्बे टाइप की जगह, तो वहाँ पे यूनियन Bank ऑफ इंडिया ने अपनी यूनियन प्रीमियर ब्रांचेस स्टार्ट की हैं ताकि इन हाईली वैल्यूड कस्टमर्स को अलग से सर्विस दी जा सके, ताकि इनको इतना अटकना ना पड़े, रुकना ना पड़े। सो, हर कोई चाहता है प्रीमियर कस्टमर्स को बेस्ट से बेस्ट सर्विसेज दी जाएं। सो, इसके लिए यूनियन Bank ऑफ इंडिया ने यूनियन प्रीमियर ब्रांचेस लॉन्च की हैं। क्लियर है? चलिए जी, अगली खबर के लिए अब हम चलते हैं। भारत में ना एक समय में ऑस्ट्रिच पाए जाते थे। अब ऑस्ट्रिच अगर आप बोलोगे तो अफ्रीका साइड में आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, लेकिन पहले भारत में भी ऑस्ट्रिच हुआ करते थे, इमेजिन करिए। अब लेकिन वो नहीं है। तो हमको रीसेंट स्टडीज़ से ऐसा पता लगता था कि भाई पच्चीस हज़ार साल पहले तक ऑस्ट्रिच हुआ करते थे, लेकिन अभी एक और डिस्कवरी हुई है, खुदाई के अंदर अवशेष मिले हैं 41,000 ईयर ओल्ड ऑस्ट्रिच नेस्ट के। एक ऐसा नेस्ट जहाँ पे ऑस्ट्रिच अपने अंडे देते थे और उसके अंदर कुछ अ, अंडों के अवशेष भी मिले हैं, if I am not mistaken. So ये कहाँ से पाया गया है? आंध्र प्रदेश के Prakasam डिस्ट्रिक्ट से। आंध्र प्रदेश के Prakasam डिस्ट्रिक्ट में ऑलरेडी खुदाई का काम चल रहा था, वहां से एक 41,000 ईयर ओल्ड ऑस्ट्रिच नेस्ट को खुदाई में डिस्कवर किया गया है। वर्ल्ड का ओल्डेस्ट नोन ऑस्ट्रिच नेस्ट है ये, राइट। और अ, इसमें करीब नाइन टू इलेवन एग्स जितना जगह है कि इतने एग्स दिए जाते होंगे, ऑल्दो इसमें ज़्यादा भी दिए जा सकते थे, लेकिन ऐसा पाया गया है कि नाइन टू इलेवन एग्स वहाँ पे ऑस्ट्रिच के इस साइट पे या इस नेस्ट में थे और नाइन टू टेन फीट चौड़ा ये पूरा ऑस्ट्रिच नेस्ट डिस्कवर हुआ है। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, हमें थोड़े क्रूशियल इंसाइट्स मिलते हैं कि भारत में कौन-कौन से मेगा फौना हैं जो अब एक्सटिंक्ट हो गए हैं। मेगा फौना यानी जो पचास केजी से ज़्यादा वजन रखते हुए ऐसे अ, जो भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, उनको मेगा फौना बोला जाता है। फ्लोरा एंड फौना होता है, फ्लोरा प्लांट्स के लिए यूज़ होता है और फौना एनिमल्स के लिए। सो मेगा फौना यानी जो कि फिफ्टी केजी से ज़्यादा वजन रखते हैं उनको मेगा फौना में काउंट किया जाता है। ऑस्ट्रिचेस मेगा ओमनीवोर्स हुआ करते थे, हैं। मेगा यानी बड़े साइज के, ओमनीवोर यानी प्लांट्स और एनिमल दोनों को खा लेते हैं, कीड़े मकोड़े खा लेते हैं। नाइन्टी टू वन फोर्टी केजीज के होते हैं और अगर आप इनकी हाइट देखोगे तो सेवन टू नाइन फीट के होते हैं। मज़ा आ जाता ना भारत में अगर ऑस्ट्रिचेस होते, कोई नहीं, ठीक है। So forty one thousand year old ostrich nest कहाँ से खोदा, खुदाई में डिस्कवर किया गया है? आंध्र प्रदेश के Prakasam से। चलिए नेक्स्ट अब हम दूसरी स्टेट न्यूज़ पे आते हैं। अरुणाचल एंड असम के जो डिस्ट्रिक्ट हैं उनको best in preventing drug abuse among children का खिताब मिला है, यानी कि उन्होंने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। असम और अरुणाचल की एक एक डिस्ट्रिक्ट है। कौन सी? असम की दर्रांग और अरुणाचल की दिबांग वैली, राइट। सो एक जॉइंट एक्शन प्लान के तहत काम करना था और two of the best thirty performing district, यानी टॉप थर्टी डिस्ट्रिक्ट में बेस्ट टू डिस्ट्रिक्ट कौन सी उभर के सामने आई है? असम की और अरुणाचल की दर्रांग एंड दिबांग वैली रिस्पेक्टिवली। और ये किस चीज़ में इन्होंने बेस्ट परफॉर्मेंस किया है या प्रदर्शन किया है? जो ड्रग्स और सब्सटेंस अब्यूज़ होता है, जो बच्चे या इलिसिट ट्रैफिकिंग जो होती है इन सब्सटेंसेस की, या जो बच्चे यूज़ करते हैं इन सब चीज़ों को, उनको कम करने के अंदर उसकी रोकथाम में इन दोनों डिस्ट्रिक्ट्स ने बहुत बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। और ये जो एक्शन प्लान था ये किसने प्रिपेयर किया था? एनसीपीसीआर यानी national commission for protection of children rights और नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो। इन लोगों ने एक्शन प्लान रिलीज किया था अप्रॉक्सीमेटली, मतलब बनाया था ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अंदर रिलीज किया था। और इसके ऊपर जो इम्प्लीमेंटेशन है यानी जो कार्यवाही की है इन दोनों डिस्ट्रिक्ट ने सबसे बेस्ट की है। नेक्स्ट हम चलेंगे कुछ अपॉइंटमेंट्स देखते हैं। सिंगल सिंगल सिंपल अपॉइंटमेंट्स हैं, बहुत क्रिटिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार देखने जैसे हैं। A K Chaudhary and C S Kar, इनको अपॉइंट किया गया है executive director of Reserve Bank of India. Reserve Bank of India ने दो नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अपॉइंट किए हैं, एक तो ए एस ए के चौधरी हो गए, एक सी एस कर हो गए। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं सैड डिमाइस हैं, दो सैड डिमाइस हमको देखनी है। Air marshal R S Bedi ji जो कि एक वेटरन रह चुके हैं नाइनटीन सिक्सटी फाइव और नाइनटीन सेवेंटी वन वॉर के, वो अब नहीं रहे, उनका निधन हो गया है, air marshal R S Bedi ji. और जो अगले हैं अल्बानिया के वर्ल्ड रिनोन्ड नॉवेलिस्ट रह चुके Ismail Kadare, Ismail Kadare जी का निधन हो गया है। और इनको जाना गया particularly the general of the dead army इस किताब के लिए। General of the dead army किताब किसने लिखी है, ध्यान रखिएगा, Ismail Kadare जी ने लिखी है। और ये नाइनटीन सिक्सटी थ्री में पब्लिश हुई थी और बहुत इंटरनेशनल अक्लेम इनको मिला था। और फ्रेंच के जो प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन, उन्होंने इनको grand officer of the legion of honour title भी दिया था। सो Ismail Kadare जी अब दुनिया में नहीं रहे। फिर हम आते हैं दो इंपॉर्टेंट रीजनल समिट से रिलेटेड न्यूज़ करेंगे और उसके बाद हम स्पोर्ट्स कैटेगरी पे मूव करेंगे। हमारे external affairs minister doctor S Jaishankar ji Indian delegation को लीड कर रहे हैं शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के समिट में, जो कि अस्ताना कजाकिस्तान में हो रहा है। तो इस बार शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंसी कौन सा देश संभाल रहा है? कजाकिस्तान संभाल रहा है। लास्ट ईयर हमारे पास थी और लास्ट ईयर हमने समिट को वर्चुअली किया था जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। इस बार ये अस्ताना कजाकिस्तान में हो रहा है और एस जयशंकर जी हमारे पूरे डेलीगेशन को लेके वहां लीड कर रहे हैं। ये summit third to fourth July Astana में होगा। शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन आ जाइए जी, 2001 में एस्टैब्लिश हुई थी। नाइन मेंबर्स हैं इसमें। लेटेस्ट मेंबर एडिशन 2023 में ईरान का हुआ था जब इंडिया की प्रेसिडेंसी चल रही थी। और बेलारूस इसमें ऑब्जर्वर स्टेट है, बहुत जल्दी मेंबर बन जाएगा, ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं, स्पेकुलेशंस है, लेट अस सी, राइट। चलिए मुझे बता दीजिए कि शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्मेशन या फाउंडेशन कहाँ, वेयर किया गया और इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं? यस, कहाँ बनी थी ये ऑर्गेनाइजेशन और अब इसके हेडक्वार्टर कहाँ हैं? You will be telling me that. Then अगली न्यूज आ रही है यूरोपियन यूनियन काउंसिल से related, that European Union Council की प्रेसिडेंसी किसके हाथ में गई है? हंगरी के हाथ में गई है। Hungary takes over rotating presidency of European Union Council for six months. कल हमने देखा था यूरोपियन यूनियन काउंसिल के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं, चलो जल्दी से उनका नाम लिखो। और यूरोपियन यूनियन काउंसिल जो कि यूरोपियन यूनियन की मेन डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है, बड़े-बड़े मुद्दों पे डेलिब्रेशन डिबेट्स यहाँ पे होते हैं, तो उसकी जो प्रेसिडेंसी है वो रोटेटिंग प्रेसिडेंसी होती है, हर छः महीने में किसी और देश के पास जाती है। अब हंगरी के पास आ गई है। इससे पहले किसके पास थी? इससे पहले बेल्जियम के पास थी। ओके, सो, बेल्जियम से जो रोटेटिंग प्रेसिडेंसी है वो हंगरी के पास पहुंच गई है और हंगरी ने इस बार का जो मोटो रखा है अपनी प्रेसिडेंसी का वो क्या है? मेक यूरोप ग्रेट अगेन। और उन्होंने सेवन प्रायोरिटीज भी सेट की हैं कि यूरोपियन यूनियन में इस तरह से हम इन इन चीज़ों पे काम करेंगे। Enhancing the competitiveness of European Union, इसके डिफेंस पॉलिसी पे काम करना, यूरोपियन यूनियन को और एनलार्ज करना यानी ज़्यादा देशों को शामिल करना, इलीगल माइग्रेशन को कम करना, जो कोहेशन पॉलिसी है उसको स्ट्रेंथन या शेप करना, फार्मर ओरिएंटेशन एग्रीकल्चरल पॉलिसी बनाना ओरिएंटेड, और यूरोपियन डेमोग्राफिक चैलेंजेस जो हैं, जो अलग-अलग तरह के डेमोग्राफीज हैं उनके साथ आ, कुछ बेटर कर पाना, ठीक है जी, उनको एड्रेस करना। हंगरी जो कि अब यूरोपियन यूनियन के काउंसिल की प्रेसिडेंसी होल्ड कर रहा है, उसकी कैपिटल है बुडापेस्ट, करेंसी है फॉरेन। और यूरोपियन यूनियन की तरफ से कौन लीड करेंगे इस प्रेसिडेंसी में? प्रेसिडेंट तामास सुल्योक, ठीक है। ये हमने पहले भी बात की थी यूरोपियन काउंसिल की कि यूरोपियन काउंसिल के अंदर कौन-कौन आता है। सत्ताईस यूरोपियन यूनियन के मेंबर्स आएंगे, यूरोपियन काउंसिल के प्रेसिडेंट आएंगे, प्रेसिडेंट ऑफ यूरोपियन कमीशन आएंगे। और ये जो काउंसिल है ये ट्रीटी ऑफ मास्ट्रिच के थ्रू एग्जिस्टेंस में आया था, हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। चलिए जी आ जाते हैं हम बोर्नियो एलिफेंट्स पे, जो कि सबसे ड्वार्फ एलिफेंट्स है, सबसे छोटी हाइट के एलिफेंट्स जो पाए जाते हैं तो वो हैं बोर्नियो एलिफेंट्स। और अब इनकी कैटेगरी चेंज होकर के एंडेंजर्ड हो गई है। वाई? बिकॉज इनकी संख्या बहुत कम हो गई है। स्मॉलेस्ट एशियन एलिफेंट्स की जो सब स्पीशीज है वो बोर्नियो एलिफेंट्स हैं, और इसको अगर आप जूलॉजिकली देखोगे Elephas maximus borneensis, borneensis, so they are now classified endangered in IUCN red list. और क्यों? क्योंकि इनकी आबादी बहुत कम हो गई है, करीब 1000 से 1500 के बीच में ये इंडिविजुअल्स रह गए हैं। बोर्नियो और सुमात्रा के जंगलों में ये पाए जाते हैं, लेकिन वहाँ पे भारी भीषण कटाई हो रही है फॉरेस्ट की, बिकॉज पाम, अ, की कल्टीवेशन के चक्कर में वाटर लॉगिंग, अ, नहीं, वाटर लॉगिंग नहीं, जो लकड़ी कट, कटाई होती है, लॉगिंग, जो लॉग्स काटे जाते हैं उसके चक्कर में बेसिकली जंगल का कटाव हो रहा है और इनकी पॉपुलेशन बहुत कम हो रही है। सबसे स्मॉल साइज के एशियन एलिफेंट्स हैं, करीब 2.5 मीटर हाइट में होते हैं और एकदम मेनलैंड पे अगर आप देखोगे 3 मीटर हाइट तक ही पहुंचते हैं। और जो हमारा एशियन एलिफेंट है ये अब एंडेंजर्ड कैटेगरी में आया है। हमारा जो एशियन एलिफेंट है जो भारत में भी पाया जाता है, एलिफस मैक्सिमस, वो 1986 से एंडेंजर्ड कैटेगरी का हिस्सा है। ये इसकी और ज़्यादा जानकारी के लिए बोर्नियो पिग्मी एलिफेंट का ये पोस्टर भी आप रेफर कर सकते हो। चलिए जी, जल्दी से अब स्पोर्ट्स सेक्शन की तरफ रुख करेंगे और पहली खबर आ रही है विश्वनाथन आनंद जी के एक, अ, टाइटल को 10वीं बार जीतने से लेकर के। So Viswanathan Anand wins 10th Lyon Masters title. Lyon Masters title कहाँ खेला गया? स्पेन के अंदर। ओके, और उस टाइटल को 10वीं बार टोटल 10 टाइम्स किसने जीता है? विश्वनाथन आनंद ने, जो कि 5 टाइम वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं। किसको हराया इन्होंने? स्पेन को ही हराया है। ठीक है, चलिए विश्वनाथन आनंद जी के बारे में कुछ स्टैटिक पॉइंट्स हमने डाले हैं ताकि आप रेफर कर सको। At the age of 15 years youngest Indian थे जिन्होंने इंटरनेशनल मास्टर्स का के जो नॉर्म्स होते हैं, यानी इतने पॉइंट्स आपको अचीव करने चाहिए, वो ले लिए थे। पहले भारत के ग्रैंड मास्टर बने थे 1988 में, 5 बार वर्ल्ड चैंपियन बन चुके हैं। फोर्थ प्लेयर हैं जिन्होंने 2800 ELO रेटिंग पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं ग्लोबली, पूरी दुनिया भर में। So fourth player after Garry Kasparov, Vladimir Kramnik and Veselin Topalov. और वर्ल्ड नंबर 1 का जब इनका रैंक था तो 21 महीने तक ये वर्ल्ड नंबर 1 पोजीशन पे टिके रहे थे। अगली खबर, team India under 23 wrestling, under 23 Asia wrestling championship 2024 यानी 2024 में विनिंग टीम कौन बनी है? इंडिया बनी है। ऑल्दो अंडर 23 है लेकिन हम एशिया लेवल पे जीत के आए हैं, इसलिए पढ़ना बनता है। India finishes top at under 23 Asia wrestling championship जो कहाँ हुई? जॉर्डन के अंदर हुई, अम्मान जॉर्डन के अंदर। हमने टोटल 8 मेडल्स जीते हैं जिसमें 4 गोल्ड शामिल हैं और सेकंड पोजीशन पे कजाकिस्तान आया। ठीक है जी, चलिए फिर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु से आ रही है खबर कि हाल ही में दिनेश कार्तिक ने अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया था, राइट। तो अब आरसीबी या रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने अनाउंस कर दिया है कि हम इनको अपने बैटिंग कोच और मेंटोर के तौर पे ले लेंगे, ऑन बोर्ड कर रहे हैं। ठीक है, बस इतना ध्यान रखना है। और चलिए हम्म, आ जाते हैं अब हम हमारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने पे। और उससे पहले जो भी बच्चे नहीं जानते आप प्लीज़ parcham ऐप चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि आप लोग कई बार क्वेरीज भेजते हैं कि हमें, अ, जनरल अवेयरनेस की तैयारी करनी है या स्टैटिक जीके कहाँ से तैयार करें, हिस्ट्री कहाँ से तैयार करें, ज्योग्राफी कहाँ से तैयार करें। सो आप parcham ऐप पे जाइए, आपको SSC general awareness target 2024 course दिखेगा। History, geography, polity, economy, science, static GK सब कुछ यहाँ मिलेगा। स्पेशली रिकॉर्डेड सेशंस हैं, डाउनलोडेबल पीडीएफ्स हैं, पीवाईक्यूज हैं, मॉक पेपर्स हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए लाइव सेशन है, सब कुछ यहाँ मिल जाएगा। स्टैटिक जीके अलग से मैंने ले रखा है निमोनिक से। ये इंडिविजुअल कोर्सेज भी मिल जाएंगे सारे सब्जेक्ट के और पूरा जनरल अवेयरनेस भी मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज भी चेकआउट कीजिएगा। हाईली हाईली एग्जाम ओरिएंटेड 5500, 5500 क्वेश्चंस आपको इसमें मिलेंगे, सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे, सब्जेक्ट वाइज ब्रेकअप है, टीयर 1 टीयर 2 एसएससी लेवल तक के हैं, यानी कोई भी वनडे एग्जामिनेशन हो आप इसको इजीली रेफर कर सकते हो। ठीक है, चलिए रिविजन क्वेश्चन ये क्या है, कोई और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो ये हेल्पलाइन नंबर है, यहाँ कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। कुछ भी परचेज किया है, प्रॉब्लम आ रही है तो parcham classes zero six at Gmail dot com पे मेल कीजिएगा along with the payment receipt. वो आपने 10 रुपये की कोई डॉक्यूमेंट खरीदी हो या 400 रुपये का कोई कोर्स खरीदा हो, यहाँ मेल कीजिएगा, अपनी प्रॉब्लम आ रही है तो ऐप चैट में भी भेज सकते हो, नहीं तो आप मेल कीजिएगा। चलो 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 रिविजन क्वेश्चन टाइम। जल्दी से जो बच्चे लाइव चैट में मौजूद हैं आंसर करना शुरू करेंगे, और जो बच्चे बाद में देख रहे हैं तो आप, अ, पूरे आंसर्स एक साथ कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं इफ यू वांट, नहीं तो अपना सिर्फ टेस्ट कर लीजिए। Which of the following statement is correct regarding exercise MAITREE? Exercise MAITREE के बारे में एक स्टेटमेंट करेक्ट है जी। एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और थाईलैंड के बीच में, करेक्ट है, यही मिल गया आंसर। क्यों पढ़ना है बाकी का, छोड़ो आगे बढ़ो। Who is the author of the original Hindi biography of Manoj Bajpayee titled Kuch Paane Ki Zid? कुछ पाने की जिद जो कि Manoj Bajpayee जी की कत-, अ, जीवनी के ऊपर बेस्ड है, किसने लिखी है? किसने लिखी है? देखो पीयूष पांडे ने लिखी है। Okay, third question for you, what is the current conservation status of Bornean elephant Elephas maximum borneensis on the IUCN red list? IUCN red list पे बोर्नियो एलिफेंट जो है उसका क्या है IUCN स्टेटस? एंडेंजर्ड। क्रिटिकली तो नहीं है ना? नहीं, एंडेंजर्ड है, ठीक है। Next, who won the Lyon Master Chess Championship for the 10th time? 10वीं बार अब लियोन मास्टर चेस चैंपियनशिप किसने जीती है? विश्वनाथन आनंद जी ने जीती है। Which country achieve the top position at under 23 Asian wrestling championship 2024, जो कि कहाँ हुई? जॉर्डन, अमन के अंदर। सो अंडर 23 रेसलिंग एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2024 किसने जीती है? भारत ने जीती है।
Then who is the first Indian personality to be honored with the Pardo alla Carriera Ascona Locarno Tourism? <laughs> ये अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया है? अतरंगा सा नाम है, अतरंगे से हमारे Shah Rukh Khan साहब हैं, ठीक है। Question of the day आप सभी के लिए, सब कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे। क्वेश्चन है which bank achieved Atal Pension Yojana annual award for the financial year 23-24। So ये अवार्ड पाने वाला कौन सा Bank है? लगातार दूसरी साल ये अवार्ड इन्होंने जीता है। आंसर कीजिएगा। और जाते जाते आज आप लोगों के लिए हिंदी का एक कोट बड़ा प्यारा सा है, सिंपल है, दो टूक बात है, बड़ी सिंपल है, बड़ी काम की है। न टूटो तुम, बस झुको, यूँ कि चूम लो मिट्टी और फिर उठो। हार जीत लगी रहती है, इतने चैलेंजेस आते हैं ना लाइफ में, छोटे से लेकर के बड़े। आपकी लाइफ के चैलेंजेस और किसी बिलियनर की लाइफ के चैलेंजेस सब कॉमन ही होते हैं। उनके बस और बड़े लेवल पे होंगे, आपके तो फिर छोटे लेवल पे हैं। लेकिन हम हमारी लाइफ से कंपेयर करें तो जो प्रपोर्शन उनको अपने चैलेंजेस का लग रहा होगा वही प्रपोर्शन आपको आपके चैलेंजेस का लग रहा होगा। कोई भी इंसान इस दुनिया में चैलेंज फ्री नहीं है, राइट? सो आप भी चैलेंज से जूझ रहे हो, मैं भी जूझ रही हूँ, कोई और भी जूझ रहा होगा। और जब चैलेंजेस आते हैं डेफिनेटली हमको एक बार तो धक्का लगता है, एक बार तो हम गिरते हैं, गिरना लाजमी भी है। गिरेंगे तभी तो वो फीलिंग आएगी गिरने वाली क्या होती है, और फिर उठने के लिए भी हमारे अंदर वो एंथुजियाज्म बनेगा। सो टूटो मत, झुको ऐसे कि तुम चूमो ज़मीन, लेकिन फिर खड़े होना है, ये ध्यान रखिएगा। You must never stop at the defeating point, no matter what. Life goes on, life goes on with और without you, in the happy phase और इन दी सैड फेज, कोई भी सिनेरियो चल रहा हो ना, लाइफ तो आगे चलेगी ही चलेगी, राइट? तो इसलिए हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी कोई भी अगर ड्रॉपिंग पॉइंट आता है, ठीक है, उस ड्रॉपिंग पॉइंट को एक बार फील करो, live in that, but then again always always get back up, right? On this thought I take your leave. कल मिलेंगे, कल नहीं मिलेंगे, आज ही वापस मिलेंगे। 6 मंथली Current Affairs का एक और सेशन मैं आपके लिए लेकर के आऊंगी। आज आपका 4 बजे लाइव भी होगा, आज आपके पॉलिटी का मैराथन है और उसके बाद में मंथली, अ, Current Affairs का एक और सेशन आएगा और फिर 6 मंथली Current Affairs भी आएगा। तो आज का शेड्यूल भी शेयर हो जाएगा। Please go through it and take care, bye bye.